पीपी न्यूफ 24 इंटू 7 सच्चाई कलम की नूख पर नवस्कार आप देख रहे हैं पीपी नी जिहाई श्वाक्त की बड़ी खबर आजमकर लोकसभा उप्चुनाओ 79 के चकरपानपूर के अकमेलपूर में विसाल जनसभा को संबोधित मुखमंत्री होगी आदितनाच जी ने किया उन्होंने विसाल जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि एक मौधा दिनेशलार निरववय को भी दे बाजपर लोकसभा उप्चुनाव के परत्यासी बनाए गए एक मौका देकर देखिए अपने शंबोधन में कहा कि मेरा संदेश घर घर तक पहुंचा है निरवा एक कलाकार कलाकारों को मंच देना उत्तम साथ में उन्होंने कहा कि विकास को मेरे उपपर छोड़ दीजिए ज तो ये सवय बचा हुआ है उन्होंने काफी विकास किया जाना है वह भी पूरा किया जाएगा वहीं सूबे के मुख्या ने सपा बसपा पन निशाना साथते वे कहा कि दोनों राहू और केतु है जनता ने उसको बहुत से मौके दिया लेकिन उन्होंने केवल ठगने का काम क दिया है और आजमगर में तमाम कार करता रहे लेकिन टिकट न देकर केवल परिवारवाद का ही बढ़ावा दिया जा रहा है परिवार वादी पार्टी है और कहा कि जब से डबल इंजन की सरकार बनी है विकास ही विकास है पुरवांचल एक्सप्रेस लेकर तमाम सरकार के विकास की कारे बताया है और पुर्वांचल एक्सप्रिस सहीद अगनीपत्र योजना के बारे में भी भी स्टार से बताया और अगनीपत्र योजना में नौजवानों को क्या-क्या सुवधाया अपने संबोधन में बताया भाजपा पर दिनेशला निरहुआ ने भी मुखमंत्री होगी आधितनाथ का स्वागत करने के बाद एक गिर्दगाया अगलेश हुए फराद निरहुआ डटल रहे आज देखें मंगल मिस्टरा की खास रिपोर्ट कि इसमें करोना से आप लो पचाया है ना अगलेशनी क्या पोलते थे कि अंक परोना का टीका नहीं लगाएंगे और नोंने कहा था ना कि इर्टीका पीजेभी का ठीका है और नोंने कहा था ना कि ओल्राइश देश को कुम्रहा कर गए सयोग तो नहीं के, आपके संकट में सयोगी तो नहीं बने लेकिन खुम्रा कर रहे थे, आपके जीवन के साथ खिलवार कर रहे थे लेकिन मोधी जी ने और भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने डबल इंजन्दी भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने फिरी में टेस्ट, फिरी में वैक्सीन, और फिरी में रासम देने का भी काम किया, रासम मिला रासम देया भी नहीं देया, रासम मिला होगा ना, 25 लाग रोग, अकेले आसम बड़ में, करोना कार्फट में ही नहीं, अभी महिने में दो बार रासम राप्त करना हैं, महिने में दो बार, और योगे नो, पहले गरीबों तो रासम मिलता ही नहीं था, वो एकसित निखला, पुस्पचार कर रहे थे, हम घिरी में वैकसित नहीं रहे थे, वे लोग बड़ीबों का खात्यान खात आते थे, हम वो 15 करोड़ बड़ीबों को तर्विदेश में घिरी में रासम की सुटा प्रप्त करवा रहे थे, आज भी करा रहे हैं, आज भी करा रहे हैं, सब कुछ हो चुटा है, करोणा समत्क की और है, लेकिन, यह हमारा दवाइत्वता संकट के समय में अपनी डोगों के साथ हम खड़े होंके, निकास भी नहीं रुकने किया, लेकिन, उक्चार के साथ साथ बचाओ के उपाए भी और घर ग्रेस्टी में भी कोई संकट माने पाए, इसकी पुपता विवस्ता भी करने के लिए सब्कार काम लगाए, ज्यादा कुछ मैं भासर नहीं करूगा, क्योंकि हमारे प्रदेश के यह सच्छी मुख्यमंत्री यह हमारे बीच में है, और मैं आप लोगों को यह बताना चाहता हूँ, कि हिद्वस्तान के किजी भी कोई में हम लग जाते हैं, तो हर प्रदेश का ब्यक्ति यही कहता है, कि मिरोमा आप लोग बरे भागे शाली हो, कि आपके प्रदेश के मुख्यमंत्री महराजी स्वर्म आपका प्रदेश समाद रहे हैं, और आपके उप्तर प्रदेश के उप्तर प्रदेश बना रहे हैं, आज कि उनके पास भी कुछ यदि महाराजी जैसे एक मुख्यमंत्री हो तो यह हमारा आपका सोभागिया है कि हमारे उत्रप्रजेश के मुख्यमंत्री जी आप स्वाय में हमस्तिक है मैं जाना कुछ नहीं करूँगा उसे इतना कहना चाहूँगा तो 2019 में जब मैं चुनाओ लड़ा था मैं चुनाओ यहारा उसके बाद भी मुझे निमहाराजी के दिर्देश से लगातार मैं आज़म करके बिलाहन सभाओं में लगा रहा और एक-एक वितू को एक-एक समस्या को पुझे निमहाराजी तब कहुचाता रहा नेके जाता रहा और उस पे काम कराता रहा तो जब मैं आता था अभी पिछले जब लहन सभाओं में चुनाओ हो रहा था तो समाजवादी भाटी वाले कह रहे थे एदी रहू एबार अमान के सरकार बनते बन जादा तब तो के बतावा जेगे हम करें अच्छा अब तो कुछ बनावें के पड़िए तब बनावनी कि चाहे जतना जोर लगाना अच्छा हे जितना स्वार मचाला जीतेगी पिजबी ही और आएंगे और आएंगे और आएंगे और आएंगे ये पुचिनियो महरागी ही आएंगे और वो पिनमों में जाने के चुमों। लेकिन मैं कह सकता हूँ, नाज़मानों के बहुत सारे उसरां नारे हैं। हमारा नाज़मान प्रदेश के अंदर, हम देश और दुनिया की सबसे अच्छी प्रिमिस्टी आने जा रहे हुं तर प्रदेश के अंदर। अधर गणा बोस्तरी प्रदेश के लिए उसर आएंगे। क्योंकि कराकार को हमारी एक उत्लत्थी है, हमारे ने इसवर बारा प्रदत्य को बहा रहे हैं। और इन कराकारों को सम्मानित करना, इन्हें आगे रहने के लिए पूच्छाइट करना, इन्हें बंचों के मात्यम से आगे गढ़ाने का उसर देना, ये हमारा द्वाइब को है, और द्वायोगनों मैं एक बार फिर से आपके पास आया हूँ, आसम गढ़ को आतम बात का गढ प्रप्रमकाने पीए आजम गढ़ को आधिम कर बनाने के विए विकास की और रही है कि अपके पास आया हूँ नगये के रहे दिन से, और जूपिएगा मत, इस दोब ने एक आपको एक उसर दिया है, तो भायों मैंनों, आसम गढ़ में आप देह रहा हूँँ, अब ध़ट तक नाएने कटी कोती है नहीं तो यहां पर दो यादर ही लाना था पहले तो आपने अप्मान किया एक जबी काले करता था उनको पहले आपने ठिकल दिया हम लोगाने सोचा विछ लो ठीक है अब ये परिवाद माया के दलन से इनकी कोंद दाहर निकल जाएगी लेकिन नहीं लिए उन्हें हुआ बिरुटन अपने परिवार के हिमें गों को यह पेज़ दिया तो मैं आप लोगों उसी इतना गया चाहता हूं कि सिर्थ नाल है इतना समालवारी पार्थी असलियत इनकी ये है धिये है परिवार्वार्थी होई भाई में तों लोग के समझ द्रब्लों क यह लडाई की लडाई है इस लडाई को अपनी लडाई से आयों में लूकेरों को यहां से ख़दा करते हैं इस लडाई को अपनी लडाई का तो दोर जिए अजया राजनातिक समाजे सरुकार से भरपूर देश प्रदेश की हर छोटी बड़ी खबरों से करेंगे आपको रूबरू आईए रुप करते हैं आज के खबरों की ओड़ आपके अंदाज में ताजा अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब शेयर करें और बैल आइकन दवाना ना भुलें